नमस्कार, मैं doctor Richika Sahay Shukla, director India IVF fertility. मैं आज डिस्कस करूंगी इस टॉपिक पे कि अच्छे क्वालिटी के एंब्रियो भी आपके अंदर क्यों नहीं चिपकते हैं। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो हर पेशेंट एक IVF साइकिल के बाद जब आता है वो ये क्वेश्चन ओपीडी में पूछता है, और कभी-कभी पेशेंट तो ये क्वेश्चन बहुत आराम से पूछता है और कभी-कभी वो बहुत परेशान होकर पूछता है। तो मैं आपको आज बताती हूँ कि आप एक एंब्रियो को और अपने IVF साइकिल को किस तरह से आप एक नॉर्मल तरह से उसको विजुलाइज कर सकते हैं। जैसे आपने चंद्रयान टू के बारे में तो सुना होगा, तो आप सोचिए कि आपका एक एंब्रियो स्पेस क्राफ्ट है और उसे लॉन्च होना है मून पे। मून का जो सतह है वो आपका वूम्ब है जहाँ पे वो लॉन्च होगा। तो उसमें क्या-क्या इंपॉर्टेंट है, हमें स्पेस क्राफ्ट किस तरह से जा रहा है, हमारा स्पेस क्राफ्ट किस तरह का है बेसिकली, जो वहाँ का सतह टेरेन है वो किस तरह की है, जो वेदर कंडीशंस है लॉन्चिंग के टाइम में वो किस तरह के हैं, एंड जो वहाँ पे जो आपको एयर कंट्रोल ट्रैफिक सिग्नल्स मिल रहा है वो किस तरह से मिल रहा है। तो इसको हम अपने बॉडी के हिसाब से कंपेयर करके देखते हैं, बिकॉज ह्यूमन बॉडी को वैसे आप कंपेयर नहीं कर सकते हो, because human body is non replaceable, वो एक मशीन नहीं है। मैं आपको ये समझाने की कोशिश कर रही हूँ, जब आप मशीन को पूरी रिप्लेस करके मैनेज नहीं कर सकते हो तो आप अपनी बॉडी की तरफ इतने ज़्यादा कठोर नहीं हो सकते हो, because you have to give time to your body. और बॉडी को समय लगती है किसी भी दवा में रिस्पॉन्ड करने की, वो रिस्पॉन्ड करेगी या नहीं करेगी आप ऐसे प्रेडिक्ट भी नहीं कर सकते हो। तो आपका जो टेरेन हुआ, जैसे मून का जो टेरेन हुआ वो सोचिए यूट्रस की लाइनिंग है, यूट्रस के अंदर का स्पेस है, वॉल्यूम है, यूट्रस के अंदर ब्लड सप्लाई है, यूट्रस के अंदर जो फैक्टर्स है जो उसको कंट्रोल कर रहे हैं, जैसे एटमॉस्फेरिक कंडीशन जो मैंने आपको बोला, वेदर कंडीशन, वो इस तरह की चीज़ें हैं जैसे आपको कोई मेडिकल डिसऑर्डर्स है, आपको थायराइड हो गया है, आपको शुगर हो गया है, आपको बीपी हो गई है, या आपको कोई इम्यून डिसऑर्डर्स हैं, इम्यूनो फैक्टर्स हैं जो कि उस एंब्रियो को नहीं बैठने दे रहा है। उस केस में ये सब चीज़ें कहीं ना कहीं आपका एक एक परसेंट से ही तो कम करती जाएंगी जो फर्टिलिटी या Implantation का चांस है, या फिर जो उस बच्चे को आगे कैरी करने का चांस है। और बिलीव मी, हर बार जब आप प्रेग्नेंट होते हो और आपकी एक Embryo transfer होती है, आपकी एक बीटा एचसीजी पॉजिटिव आती है, हो सकता है कि वो बीटा एचसीजी उतनी पॉजिटिव नहीं हो कि आपको एक बच्चा दे नौ महीने दस महीने में, या गर्भ आपका कहीं रुक जाता है आठ हफ्ते में, बारह हफ्ते में, तो आप उसके लिए मायूस नहीं हो, बिकॉज ये बताता है कि आप उस तरफ आगे बढ़ रहे हो। जैसे एक बच्चा है, मान लीजिए कंपटीशन का एक पार्ट निकाल लिया, एक पार्ट नहीं निकाल पाया, तो वो चीज़ उसको आगे बढ़ने के लिए प्रेरित कर रहा है। वैसे आप भी प्रेरित हो, बिकॉज ये जो वॉर है, ये फर्टिलिटी के अगेंस्ट में, जो Infertility के अगेंस्ट में जो, जो युद्ध है आपकी, आप एक फर्टिलिटी वॉरियर हो, एक फर्टिलिटी के सैनिक हो, जिसे आपके, आप, आपको लड़ना है और उस चीज़ को आपको जीतना है, आपको माइंड में ये करके चलना है। जो अदर फैक्टर्स होते हैं, जैसे कि आपके लाइफस्टाइल के प्रॉब्लम में आप ड्रिंक करते हो, स्मोक करते हो, वो भी कहीं ना कहीं इफेक्ट करता है। ये सब चीज़ें ऐसा नहीं कि आप IVF इक्सी कर लो तो ये धुल जाता है, ये चीज़ें वहीं पे रहती हैं, जैसे आपकी पास्ट वहीं रहती है, वो कभी भी बाहर नहीं जाती। इसी तरह से ये चीज़ें हैं। तीसरी चीज़ है जो स्पेस क्राफ्ट मीन्स एंब्रियो की क्वालिटी। अगर आपका एम्ब्रियोलॉजिस्ट बता रहा है कि Blastocyst है, अगर Blastocyst नहीं भी बन रहा है, कभी-कभी लोग एट सेल में Embryo transfer कराते हैं, फोर सेल में कराते हैं, अगर वो ग्रेड ए है तो ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं है कि वो Blastocyst नहीं बन सकता था या उसकी वजह से आप प्रेग्नेंट नहीं हुए। तो इस चीज़ों को अपने आप दिमाग से निकाल दीजिए। और प्लस दूसरी चीज़ ये भी है कि ये जो थेरेपीज़ होती हैं, चाहे यूट्रस को रेडी करने के लिए हो, चाहे इम्यून हम लोग सप्रेस करते हैं इम्यून मॉड्यूलेटर्स से, या हर तरह से आपकी जो मेडिकल डिसऑर्डर्स को कंट्रोल करने की कोशिश करते हैं, एम्ब्रियोज को अच्छा बनाने की कोशिश करते हैं। अगर पेशेंट्स फिर भी विलिंग होते हैं तो उनकी जेनेटिक टेस्टिस मतलब टेस्टिंग मतलब कि पीजीटी करके देखा जाता है। तरह तरह की चीज़ें हैं जो कि लैब में यूज़ की जाती हैं उन एम्ब्रियोज को चिपकाने के लिए, because IVF ऐसी फील्ड है जहाँ पे कि रिसर्च रोज़ हो रही है और रोज़ चीज़ें अपडेट हो रही हैं। तो ये सब चीज़ें आपको कहीं ना कहीं उस तरफ ले जा रही हैं जिस तरफ की आप एज अ कपल जल्दी से माँ बाप बन सको। तो एक बहुत ही पुरानी सेइंग है इंग्लिश में, जैसे कि try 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 again, if at first you don't succeed try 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 again. Means आप कोशिश करते रहो, अगर आप पहली बार आपको सक्सेस नहीं मिलती है तो भी अगले बार मिलेगी, फिर अगले बार मिलेगी। आप इस चीज़ के लिए जागरूक हो और अपना जो ये फर्टिलिटी से आपका जो वॉर है, युद्ध है, इसे आप ना छोड़ो। जो पेशेंट्स नहीं छोड़ते हैं, लगे रहते हैं, उन्हें बच्चा कभी ना कभी मिलता ही है। ठीक है, हम रखें आपका ख्याल।